नमस्कार, प्रस्तुत है जशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखी वी एक कहानी, संदेह राम निहाल अपना बिखरा हुआ सामान बांधने लगा, जंगल से धूप आकर उसके छोटे से शीशे पर तडप रही थी, अपना उज्ज्वल आलोक खंड वा छोटा सा दरपन बुद्ध की सुन्दर प्रतिमा को अरपन कर रहा था किन्तो प्रतिमा ध्यानमग न थी, उसकी आखे धूप से चौधियाती न थी, प्रतिमा का शांत गंभीर मुख और भी प्रसन्न हो रहा था किन्तो राम निहल उधर देखता न था, उसके हाथों में था एक कागजों का बंडल, जिसे संदूक में रखने के पहले वक्को खोलना चाहता था पढ़ने के इक्षा थी, फिर भी न जाने क्यों हिचक रहा था, और अपने को मना रहा था जैसे किसी भयानक वस्तू से बचने के लिए कोई बालक को रोकता हो बंडल तो रख दिया, पर दूसरा बड़ा सा लिफाफा खोल ही डाला एक चित्र उसके हाथों में था और आखों में आसू कमरे में अब दो प्रतिमाई थी बुद्ध देव अपने विराग महिमा में निमगन, राम निहाल राग शैल सा अचल जिसमें से हृदय का द्रव आस्मों की निर्जर्णी बनकर धीरे धीरे बह रहा था किशोरी ने आकर हल्ला मचा दिया भाबी, अरे भाबी, देखा नहीं तुने न, निहाल बाबू रो रहे हैं अरे तो चल भी शामा वहाँ आकर खड़ी हो गई उसके आने पर भी राम निहाल उसी भाव में विस्मृत से अपनी करुना धारा बहा रहा था शामा ने कहा निहाल बाबू निहाल ने आखे खोल कर कहा क्या है, अरे मुझे शमा कीजिए और फिर आसू पूछने लगा बात क्या है, सुनो भी तुम क्यों ऐसे जाने के समय दुखी हो रहे हो क्या हम लोगों से कोई अपराद हुआ है तुम से अपराद होगा, या क्या कह रही हो मैं रोता हूँ, इसमें मेरी ही भूले प्रैश्चित करने का या धंग ठीक नहीं है या मैं धीरे-धीरे समझ रहा हूँ किन्तु क्या करूँ, या मन नहीं मानता शामा जैसे सावधान हो गई उसने पीछे फिर कर देखा कि किशोरी खड़ी है शामा ने कहा उसके सामने चोटी सी बुद्ध प्रतिमा सागवान की सुन्दर मेच पर धूप की प्रतिबिम्ब में हस रही थी रामनिहल कहने लगा श्यमा, तुम्हारा कठोर व्रत वैधवय का आदर्श देखकर मेरी हिर्द में विश्वास हुआ कि ये मनुष्य अपनी वासनाओं का दमन कर सकता है किन्तो तुम्हारा अवलंब बड़ा दिड़ है तुम्हारे सामने बालोकों का जुन्द हसता, खेलता, लड़ता, जगडता है और तुमने जैसे बहुत सी देव प्रतिमाई शिंगार से सजाकर रिदय कोठरी को मंदिर बना दिया है किन्तो मुझको वा कहां मिलता भारत के भिन्न भिन्न प्रदेशों में चोटा मोटा व्यवसाय, नौकरी और पेट पालने की सुविधाओं को खोचता हुआ जब मैं तुम्हारे घर आया तो मुझे विश्वास हुआ कि मैंने घर पाया मैं जब से संसार को जानने लगा तब इसे ग्रिह विही नहीं था मेरा संदूक और ये थोड़े से सामान जो मेरे उत्तर अधिकार का अंश था मेरे पीट पर लाधेवे में घूमता रहा ठीक उसी तरह जैसे कंजर अपने ग्रिहस्ती टट्टू पर लाधेवे घूमता है मैं चतूर था इतना चतूर जितना मनुष्य को न होना चाहिए क्योंकि मुझे विश्वास हो गया है कि मनुष्य अधिक चतूर बनकर अपने को अभागा बना लेता है और भगवान की दया से वंचित हो जाता है मेरी महत्वा कांशा मेरे उन्नती शील विचार मुझे बराबर दोडाते रहे मैं अपनी कुशलता से अपने भागे को धोखा देता रहा यह भी मेरा पेट भर देता था कभी कभी मुझे ऐसा मालूम होता था कि यह दाओ बैठा और मैं अपने आप पर विज़े हुआ और मैं सुखी होकर संतूष्ट होकर चैन से संसार के एक कोने में बैठ जाऊंगा किन्तु वह म्रिग मरीजी का थी मैं जिनके यहाँ अब तक नौकरी करता रहा चुप हो गया तो तुम काम की एक बात न कहोगे व्यर्थी इतनी शामा और कुछ कहना चाहती थी कि उसे रोपकर रामनिहाल कहने लगा तुमको मैं अपना शुपचिन तक मित्र और रक्षक समझता हूँ फिर तुमसे न कहूँगा तो यहाँ भार कब तक ढोता रहूँगा लो सुनो यह चायत है ना हाँ ठीक कार्तिक की पूर्णिमा थी मैं काम काच से चुट्टी पाकर संध्या की शोभा देखने के लिए दश्वा में गाट पर जाने के लिए तयार था कि ब्रजकिशोर बाबु ने कहा तुम तो गंगा के नारे टहलने जाते ही हो आज मेरे एक संबंधी आ गये है इन्हें भी एक बजरे में बिठा कर घुमाते आओ मुझे आज चुट्टी नहीं है मैंने स्विकार कर लिया ओफिस में बैठा रहा थोड़ी देर में भीतर से एक पुरुष के साथ एक सुन्दर स्त्री निकली और मैं समझ गया कि मुझे इनी लोगों को साथ लेकर जाना होगा ब्रजकिशोर बाबु ने कहा मान मंदिर घाट पर बजरा ठीक है निहाल आपके साथ जा रहे हैं कोई असुविधा नहीं होगी इस समय मुझे शमा कीजिए आवशक काम है पुरुष के मुख पर की रेखाएं कुछ तन गई स्त्री ने कहा अच्छा है आप अपना काम कर लीजिए हम लोग तक तक घूम आते हैं हम लोग मान मंदिर पहुँचे बजरे पर चांदनी बिची थी पुरुष मोहन बाबू उपर जाकर बैठ के पैड़ी लगी थी मनूर्मा को चड़ने में जैसे डर लग रहा था मैं बजरे के एक कोने में खड़ा था हात बढ़ा कर मैंने कहा आप चले जाए कोई डरने की बात नहीं उसने हात पकड़ लिया उपर आते ही मेरे कान में धीरे से उसने कहा मेरे पती पागल बनाये जा रहे हैं कुछ-कुछ हैं भी तनिक सावधान रहेगा नाव की बात है मैंने कह दिया कोई चिंता नहीं किन्तु उपर जाकर बैठने पर भी मेरे कानों के समीप उस सुन्दर मुक का सुर्वित निश्वास अपने अनुभूती दे रहा था मैंने मन को शांत किया चांदनी निकल आई थी घाट पर आकाश दीप जल रहे थे और गंगा की धारा में भी चोटे चोटे दीपक बहते वे दिखाई देते थे मोहन बाबू की बड़ी बड़ी गोल आखें और भी फैल गई उन्होंने कहा मनूर्मा देखो इस दीप दान का क्या आर्थ है तुम समझती हो गंगा जी की पूजा और क्या मनूर्मा ने कहा यही तो मेरा और तुम्हारा मतभेद है जीवन के लगू दीप को अनंत की धारा में बहा देने का यह संकेत है आह कितनी सुन्दर कलपना कहकर मनोज बाबू जैसे उच्छवासित से हो उठे उनकी शारीरी चेतना मानसिक अनुभूती से मिलकर उत्तेजित हो उठी मनूर्मा के कानों में धीरे से कहा देखा न आपने मैं चकित हो रहा था बजरा पंच गंगा घाट के समीप पहुँच गया तब हस्तेवे मनूर्मा ने अपने पती से कहा और यह बास में जो टंगेवे दीपक हैं उन्हें आप क्या कहेंगे तुरंथी मोहन बाबु ने कहा आकाश असीम है जीवन दीप को उसी और जाने के लिए यह भी एक संकेत है फिर हाफते वे उन्होंने कहना आरंब किया तुम लोगोंने मुझे पागल समझ लिया है यह मैं जानता हूँ ओह, संसार की विश्वास घात की ठोकरों ने मेरे हिर्दे को विच्षिप्त बना दिया है मुझे उससे विमुक कर दिया है किसी ने मेरी मानसिक विपलोवों में मुझे सहायता नहीं दी मैं ही सब के लिए मरा करू यह अब मैं नहीं सह सकता मुझे अकपट प्यार की आवशकता है जीवन में वह कभी मुझे नहीं मिला तुमने भी मनोर्मा तुमने भी मुझे मनोर्मा घबरा उठी उसने कहा चुप रहिया आपकी तबियत बिगर रही है शांत हो जाईए क्यों शांत हो जाऊ रामनी हाल को देखकर चुप हो जाऊ वह जान जाए इससे मुझे कोई भय नहीं तुम लोग सत्य छिपा कर सत्य को छलना क्यों बनाती हो मोहन भाबू के श्वासों की गति तिव्रह उठी थी मनोर्मा ने हताश भाव से मेरी ओर देखा वह चांदनी रात में विशुद्ध प्रतिमा से निश्चेश्ट हो रही थी मैंने सावधान होकर कहा मान जी अब घूम चलो कार्तिक की रात चांदनी से शीतल हो जली थी नाव मान मंदिर की और घूम चली मैं मोहन बाबू के मनुविकार के संबंध में सोच रहा था कुछ देर चुप रहने के बाद मोहन बाबू फिर अपने आप आकर कहने लगे ब्रचकिशोर को मैं पहचानता हूँ मनुर्मा उसने तुम्हारे साथ मिलकर जो शर्यंत्र रचा है मुझे पागल बना देने का जो उपाय हो रहा है उसे मैं समझ रहा हूँ तो ओह आप चुपने रहेंगे मैं कहती हूँ या व्यर्त का संदे अपने मन से निकाल दीजिए या मेरे लिए संख्या मंगा दीजिए चुट्टी तो हो स्वस्थ होकर बड़ी कोमलता से मोहन बाबु कहने लगे तुम्हारा अपमान होता है सबके सामने मुझे ये बाते नहीं कहनी चाहिए या मेरा अपराध है मुझे शमा करो मनूर्मा सच मुच मनूर्मा के कोमल चरण मनोहर बाबु के हाथ में थे वह पैर छुडाती भी पीछे किसकी मेरे शरीर से उसका स्पर्श हो गया वह शुब्द और संकोच से भरी रमणी जैसे किसे आश्य को पाने के लिए व्याकुल हो गई मनूर्मा ने दीनता से मेरी और देखते वे कहा अप देखते हैं सच मुझ मैं देख रहा था गंगा के घोर धारा पर बजरा फिसल रहा था नक्षतर बिखर रहे थे और एक सुन्दर यूती मेरा आश्य खोज रही थी अपनी सब लज्जा और अपमान लेकर वह दुर्वा संदे भार से पीड़ी तुस्त्री जब कहती थी कि आप देखते हैं न तब वह मानो मुझसे प्रार्थना करती थी कि कुछ मत देखो मेरा व्यंग उपहास देखने की वस्तु नहीं है मैं चुप था घाट पर बजरा जा लगा फिर वह यूगती मेरा हाथ पकड़ कर पैडी पर से समलती वे उतरी और मैंने एक बार न जाने क्यों ध्रिष्टता से मन में सोचा कि मैं धन्ने हूँ मोहन बाबू उपर चड़ने लगे मैं मनुर्मा के पीछे पीछे था अपने पर भारी बोज डाल कर धीरे धीरे सीडियों पर चड़ रहा था उसने धीरे से मुझ से कहा रामनिहाल जी मेरी विपत्ती में आप सहायता न कीजिएगा मैं अवाग था शामा ने एक गहरी द्रिष्टी से रामनिहाल को देखा वह चुप हो गया शामा ने आग्या भरेवे स्वर में कहा आगे और भी कुछ है या बस रामनिहाल ने सिर्जुका कर कहा हाँ और भी कुछ है वही कहो न कहता हूँ मुझे धीरे धीरे मालूम हुआ कि ब्रचकिशोर बाबुया चाहते हैं कि मोहनलाल अदालत से पागल मान लिये जाए और भ्रचकिशोर उनकी संपत्ती के प्रबंदक बना दिये जाए क्योंकि वे ही मोहनलाल के निकट संबंदी थे भगवान जाने इसमें क्या रहसे है किन्तो संसार तो दूसरी को मुख्य बनाने के वैवसाय पर ही चल रहा है मोहन अपने संदेह के कारण पूरा पागल बन गया है तुम जो यह चिट्टियों का बंदल देख रही हो वह मनोर्मा का है रामनिहल फिर रुग गया श्यामा ने फिर तीखी दृष्टी से उसकी उर देखा रामनिहल कहने लगा तुमको भी संदेह हो रहा है तो ठीकी है, मुझे भी कुछ संदेह हो रहा है मनोर्मा क्यूं मुझे इससे में बुला रही है अब श्यामा ने हसकर कहा तो तुम क्या समझते हो, मनोर्मा तुमको प्यार करती है शी रामनिहल, यह तुम क्यूं सोच रहे हो देखू तो तुम्हारे हाथ में यह कौन सा चित्र है, क्या मनोर्मा का ही कहते कहते श्यामा ने राम निहाल की हाथ से चित्र ले लिया उसने आश्चरे भरे स्वर में कहा अरे यह तो मेरा ही है तो क्या तुम मुझसे प्रेम करने का लड़कपन करते हो यह अच्छी फासी लगी है तुमको मनोर्मा तुमको प्यार करती है और तुम मुझको मन के विनोध के लिए तुमने अच्छा साधन जुटाया है तब ही कायरों की तरह यहां से बोरिया बांधना लेकर भागने की तयारी कर ली है राम निहाल हत बुद्धी अपराधि सा श्यामा को देखने लगा जैसे उसे कहीं भागने की राह न हो श्यामा दिड़ स्वर में कहने लगी निहाल बाबू प्यार करना बड़ा कठिन है तुम इस खेल को नहीं जानते इसके चक्कर में पढ़ना भी मत हाँ एक दुखिया इस तरही तुमको अपनी सहायता के लिए बुला रही है जओ उसकी सहायता करके लोट आओ तुमारे यह सामान यही रहेगा तुमको अभी यही रहना होगा समझे अभी तुमको मेरी सनरक्षता की आविशक्ता है उठो नहा धोलो जो ट्रेन मिले उससे पटने जाकर ब्रचकिशोर की चालाकियों से मनोर्मा की रक्षा करो और फिर मेरेहा चले आना यह सब तुमारा भ्रहम था संदेह था रामनीहाल धीरे से उठकर नहाने चला गया कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों यह कहानी अगर आपको अच्छे लगी हो तो इसे एक लाइक करना न भूलें और अगर अब तक आपने मेरे चानल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो मैं आपसे अनुरूद करूँगी कि ऐसी और भी कहानिया सुनने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ इसके साथ लगेवे बेल आइकन को भी प्रस करें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की गई कहानियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे धन्यवाद